नमस्कार मित्रों कहते हैं कि शादी जन्मों जन्म का मेल होता है शादी सिर्फ दो लोगों के बीची नहीं होती है बलकि यहां दो परिवारों का भी मिलना जरूदी होता है हमारे समाज में फिलहाल अरेंज मैरीज बहुत ही ज्यादा प्रचलन में है यही वज़ा है कि शादी का नाम आते ही कुछ लोग घबरा जाते हैं तो वही कुछ लोग इसे अपनी लाइफ का सबसे खुश नुमा पल मांते हैं पाच चाहे जो कुछ भी हो लेकिन एक दूसरे को खुश रखने के लिए पार्टनर अक्सर कुछ न कुछ जरूर करते हैं जब शादी के बात होती है तो लड़कियां काफी घबरा जाती है क्योंकि उनके लिए सब कुछ नया महौल होता है जी हाँ, घर परिवार को छोड़कर दूसरे के यहां अचानक से जाना उनके लिए आसान बात नहीं होती यहां अगर पती शपोर्ट करने वाला मिल जाया तो लड़कियों के समस्या थोड़ी सी दूर हो जाती लेकिन ऐसा बहुती कम केस में देखने को मिलता है यही वज़ा है कि लड़कियां शादी के नाम से भागती है घर परिवार को एक तम से छोड़ कर जाना किसी के लिए भी आसान नहीं होता है लेकिन आज हम आपको कुछ ऐसे लड़कों के बारे में बताने जा रहे हैं जो कि अपने पार्टनर को खुश कर रखने के लिए कुछ भी करने के लिए राजी हो जाते हैं यूँ तो आपने देखा होगा कि शादी के बाद लड़कियां थोड़ी दरी और सहमी होती हैं लेकिन अगर ये कहा जाए कि लड़के भी इसी दौर से गुजरते हैं तो शायद ही कोई इस बात का यकीन करेगा पर वाकई ऐसा होता है कुछ लड़के अपने पार्टनर से बहुत ज़्यादा दरते हैं पता दे चले कि डर और सम्मान में बहुत फर्क होता है अगर आप अपने पार्टनर का सम्मान करेंगे तो आपके लिए बहतर होता लेकिन अगर आप अपने पार्टनर से डरेंगे तो आपके लिए थोड़ा मुश्किल हो सकता है क्योंकि अगर आपके पार्टनर को पता चला तो वो आपसे थोड़ा नाराज भी हो जाएगी चलिए जानते हैं वो दो नाम के लड़के कौन कौन से हैं जो अपने पार्टनर से बहुत ही ज़्यादा दरते हैं ऐस नाम के लड़के जिन लड़कों या पूर्सों के नाम इस अक्षर से शुरू होते हैं वो स्वभाव के बहुत ही ज़्यादा बहतरीन होते हैं इन्हें अपनी लाइफ में हमेशा खुश्यां ही चाहिए होती हैं धिसके वजह से कई बार सम्झवता भी करना सिख जाते हैं। ये अपनी पार्टनर को लेकर बहुत ज्यादा गंभीर रहते हैं। अपनी पार्टनर को खुश रखने के लिए ये कोई भी कदम उठाने के लिए हमेशा तयार रहते हैं इतना ही नहीं इन्हें अपनी लाइफ में कभी भी कलह नहीं चाहिए होता है इसके लिए अगर इन्हें अपनी पार्टनर से डर के रहना पड़े तो ये रहने के लिए हमेशा तयार रहते हैं यहाँ इनकी अपनी एक अलग खूबी होती है पी नाम के लड़के चीन लड़कों के नाम इस अक्षर से शुरू होता है वो भी अपनी पत्नी से खूब डरते हैं इन लोगों की यहाँ खामी होती है कि ये अपनी पत्नी को सिर्फ दिखाने के लिए डरते हैं ये मन से नहीं डरते हैं ये लोग काफी शर्मिले स्वाब होके होते हैं जिसकी वजह से ये कुछ भी बिना कहे अपनी पार्टनर के हर बात मान लेते हैं इतना ही नहीं ये डर पोक किस्म के होते हैं इन्हें अपनी पत्नी का खूब डर होता है इन्हें इस बात का डर होता है कि इसकी पत्नी इन्हें कहीं छोड़ कर नहीं चले जाए यही वज़ा है कि अपनी पत्नी के सामने ये थोड़ा दब कर रहना ही पसंद करते हैं तो दोस्तों ये दो नाम वाली लोग होते हैं जोरू के खुलाब आपकोई वीडियो कैसे लगी आप हमें जरूर बताएं और हमारे सभी वास्तु टीप्स और जियोदी शास्तर से समंधी चानकारियों के लिए हमारे से यूटूब चैनल को आजी सब्सक्राइब पर ले जय मादा दिमित्रों